नमस्कार and I welcome you all to StudyIQ. मैं हूं Prashant Dhawan. नाउ अब तक आप जान गए होंगे कि ईरान ने एक बड़ा अटैक किया इसराइल पर, मगर अब इस अटैक से रिलेटेड जो डिटेल्स हैं ये दुनिया के सामने आ रहे हैं और ये डिटेल्स एक बात साफ-साफ कह रहे हैं कि ईरान की एक्सपेक्टेशन, जो ईरान की ख्वाहिश थी कि ये ऐसा कर देंगे, वो कुछ था, मगर रियलिटी में रिजल्ट कंप्लीटली डिफरेंट सामने आया है। नाउ यहाँ पे आप देख पाओगे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की फोटो है। ये असली फोटो नहीं है, एआई से बनाई हुई फोटो है और ये अपलोड करी थी ईरान ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर। और ये बेसिकली यहाँ पर कह रहे हैं कि ये करना चाहते थे ये लोग, इतना जो इन्होंने ड्रोन मिसाइल्स वगैरह जो बरसा दिए थे ऑल ओवर इसराइल, ईरान चाहता था कि ऐसा दृश्य सामने आ जाए, बट इन रियलिटी ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। इंटरेस्टिंगली एक भी इजरायली नागरिक के मरने की न्यूज़ सामने नहीं आई है। और इसराइल का जो आप ऑफिशियल गवर्नमेंट अकाउंट देखोगे ट्विटर पे, ये लोग शान से कह रहे हैं कि रात को हम लोग मिसाइल शूट डाउन करते हैं और दिन में हम लोग कॉफ़ी पीते हैं। क्योंकि ये जो फोटो है ना जेरूसलम की, ये दुनिया भर में काफ़ी वायरल हो गई थी कि सुबह सुबह एक आदमी उठा, पास के कैफे में गया और आराम से कॉफ़ी पी रहा था। कोई डर नहीं है लोगों को, कोई फिक्र नहीं है कि फिर से कोई रॉकेट आ जाएगा, फिर से कोई बड़ा अटैक हो जाएगा, क्योंकि इसराइल डिफेंस फोर्सेस ने 99%, ये कमाल का सक्सेस रेट है एक एयर डिफेंस सिस्टम के लिए, एस्टोनिशिंग 99% जो प्रोजेक्टाइल्स हैं जो ईरान ने फायर करी है towards Israel, total 300 drones, ballistic missiles, दुनिया भर के और मिसाइल्स ईरान ने लॉन्च किए थे टुवर्ड्स इसराइल, 99% हवा में ही इंटरसेप्ट कर लिए गए। बाकी जो थोड़े बहुत हैं ये खाली इलाकों में गए हैं। एक वैसे एयरबेस है इसराइल का, उसको डैमेज हुआ है, but overall no civilian casualties in Israel. मगर फिर भी ईरान के पार्लियामेंट में इनके जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, जो इनके मिनिस्टर्स हैं, ये लोग नाच गा रहे थे ऑपरेशन ट्रुथफुल प्रॉमिस को लेकर। ये जो पूरा ऑपरेशन है जिसमें ईरान ने ये जो 300 ड्रोन्स, मिसाइल्स ये सब बरसाए इसराइल पर, इसका नाम मैं आपको बता चुका हूँ ऑपरेशन ट्रुथफुल प्रॉमिस। और ये आप देख पाओगे ये दृश्य है ईरान के पार्लियामेंट के। ना ये ऑफकोर्स यहाँ पर चैंट ये नहीं बिल्कुल नहीं कर रहे कि long live Israel, obviously Israel की मृत्यु की ही यहाँ पर बात की जा रही है कि इसराइल जल्दी ख़त्म हो। और ईरान में देखो लोगों ने सेलिब्रेट भी किया है, यहाँ पे आप देख पाएंगे article, while some in Iran celebrate others are bracing for possible Israeli response. कई न्यूज़ आउटलेट्स ये रिपोर्ट कर रहे हैं कि अब 48 घंटों में, अगले 48 घंटों में मोस्ट प्रॉब्ली इसराइल एक बड़ा रिएक्शन देगा, एक बड़ा अटैक करेगा ईरान पर। इवन दो यूएसए ने जो ये 99% सक्सेस रेट है ना इसराइल का, ये देखकर इसराइल को ये कहने की कोशिश करी है आपकी जीत हुई है इस सब में। यहाँ पे आप देख पाओगे इजरायली News का आर्टिकल है और यहाँ पर देखो दो बातें लिखी है। पहली बात तो बाइडन ने इसराइल को यह कह दिया है कि बस अब मामला खत्म करो, अब तुम वापस अगर ईरान पे अटैक करोगे तो यूएस तुम्हारा साथ नहीं देने वाला। बाइडन ने यह बात क्लियर कर दी है कि नेतन्याहू की वजह से यूएस एक और वॉर में नहीं उलझना चाहता। दूसरी बात इन्होंने यहाँ पर यह कही है इसराइल को कि देखो तुम्हारा 99 परसेंट सक्सेस रेट है, तुमने ईरान के कमांडर्स मार दिए सीरिया में, बहुत लोग मारे तुमने ईरान के, ईरान तुम्हारा एक भी आदमी नहीं मार पाया, ये अपने आप में तुम्हारे लिए जीत है, इसको आराम से वैल्यू करो और अब इस मामले को ख़त्म करो। बट लगता नहीं है कि इसराइल बाइडन की जो एडवाइस है इस पर ज़रा फोकस करेगा। और इसके पीछे देखिए दो मेन रीजंस हैं। नंबर वन, इसराइल की स्टॉक मार्केट पे कोई भी नुकसान नहीं आया। आई मीन इसराइल की पूरी सोसाइटी में, ना इनकी पॉपुलेशन में ना इनकी स्टॉक मार्केट में आपको बिल्कुल भी डर नहीं दिखेगा। हालांकि ये अज्यूम मत कर लेना कि इसराइल की स्टॉक मार्केट नहीं गिरी, एक्चुअली थोड़ा सा ग्रीन में ही मोस्ट प्रॉब्ली बंद होने वाली है। तो दुनिया भर में भी ये हाल होगा। बाकी जो दुनिया है वहां पर ऑयल का एक बहुत ही बड़ा फैक्टर होता है, तो ऑयल के प्राइसेस को लेकर हो सकता है कि बाकी जगह स्टॉक मार्केट गिरे, मगर इसराइल ने ये बात नोट करी है, इनकी स्टॉक मार्केट बिल्कुल स्टेबल है, कोई डर का माहौल नहीं है यहाँ पर। और साथ ही साथ इसराइल का जो एयर डिफेंस सिस्टम है, जो टोटल पांच चीजों से मिलकर बनता है, ये बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग है। इसराइल ईरान को हिट कर सकता है, मगर ईरान इसराइल को छू भी नहीं पाएगा इसराइल के सुपीरियर एयर डिफेंस सिस्टम की वजह से। और जब मैं कहता हूं इसराइल का एयर डिफेंस सिस्टम, तो यहाँ पे पांच कंपोनेंट आते हैं। नंबर वन एरो, एरो या फिर एरो थ्री जो इसका प्रॉपर नाम है, ये state of the art missile defence system है इसराइल का। हालांकि इसराइल और यूएसए ने इसको मिलकर बनाया है, अमेरिकन कंपनी बोइंग ने काफी सपोर्ट किया इसराइल का इसको डेवलप करने में। ये आज के समय मेन आप कह लीजिए फ्रंट रनर है इसराइल के डिफेंस सिस्टम का। एटमॉस्फेयर से भी कोई अगर मिसाइल आ रहा है टुवर्ड्स इसराइल, उसको ये डिस्ट्रॉय कर सकता है। और आप जान के हैरान होंगे कि बहुत ही जल्द Arrow three missile defence system Germany को बेचेगा Israel for a huge amount of 3.5 billion US dollars. फिर यहाँ पे नाम आता है डेविड स्लिंग का। डेविड स्लिंग भी इसराइल ने यूएसए के साथ मिलके ही बनाया है। ये मीडियम रेंज मिसाइल्स को इंटरसेप्ट करने के लिए बनाया गया है। और ज्यादातर जब हिजबुल्लाह अटैक करता है ना इसराइल को, तो उस वक्त डेविड स्लिंग का इस्तेमाल किया जाता है। जब हम बात करते हैं आयरन डोम की, तो देखो आयरन डोम प्राइमरली हमास के लिए बनाया गया है। हमास के जो छोटे रॉकेट्स होते हैं जो कभी-कभी हिजबुल्लाह भी लॉन्च करता है, उनको डिस्ट्रॉय करता है आयरन डोम। उस सब के अलावा देखिए काफी पुराना एयर डिफेंस सिस्टम भी है, यूएस मेड पेट्रियट, उसको भी यूटिलाइज किया जाता है। हालांकि पेट्रियट का मेन यहाँ पर रोल है नहीं, मगर फिर भी एक एक्स्ट्रा लेयर ऑफ प्रोटेक्शन देता है ये इसराइल को। और फाइनली है आयरन बीम, ये रिसेंटली इसराइल ने दुनिया को दिखाई थी। इधर आप देख पाएंगे ये है इसराइल की आयरन बीम। ये एक लेजर का इस्तेमाल करती है दुश्मन के जो भी प्रोजेक्टाइल्स हैं, चाहे ड्रोन्स हैं चाहे मिसाइल्स हैं, उनको शूट डाउन करने के लिए। अभी मोस्ट रिसेंटली ये वीडियो सामने आई है, यहाँ पे आप देख पाओगे ये ईरान के दो प्रोजेक्टाइल हैं।
और आयरन बीम इस तरीके से दोनों को डिस्ट्रॉय कर रही है।
No.
तो इन पांचों चीजों से मिलकर बनता है इजराइल का एयर डिफेंस सिस्टम, जिसका इस्तेमाल करके इजराइल ने परीक्षा की घड़ी में 99% स्कोर किया है। और अभी कहानी मोस्ट प्रॉब्ली खत्म नहीं हुई है। लगता नहीं है कि नेतन्याहू ईरान को इतना आराम से छोड़ देंगे। इजराइल पूरी कोशिश करेगा कि एक एग्जाम्पल यहाँ पे सेट किया जाए और प्रोबेबिलिटी है, मैं कहूँगा बिल्कुल एक बहुत ही ज़्यादा हाई पॉसिबिलिटी है कि इसराइल एक बड़ा अटैक करेगा ईरान पर इन द नियर फ्यूचर। उससे रिलेटेड कुछ अपडेट सामने आती है तो मैं आपके लिए बाद में एक अपडेटेड वीडियो ले आऊंगा। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा कि आज के समय दो फॉरेन पोर्ट्स हैं, दो फॉरेन बंदरगाह है जिन पर भारत का कंट्रोल है। पहला तो है चाबहार, दूसरा है सितवे पोर्ट। आपको बताना है कि सितवे पोर्ट जो इंडिया का सेकेंड ओवरसीज पोर्ट बन चुका है, ये किस देश में लोकेटेड है। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, ईरान, इसराइल, श्रीलंका या फिर म्यांमार। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और हाँ, यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि मेरी सारी वीडियोस आपको studyiq पे ही मिलेगी, किसी और चैनल पर नहीं मिलेगी। और उसके अलावा आप अगर चाहते हैं कि मेरी वीडियो की डायरेक्ट नोटिफिकेशन आपको मिले तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको पिन कमेंट में ये लिंक मिल जाएगा, join Prashant Dhawan sir Telegram channel. इस लिंक पर करो क्लिक और यहाँ पे आप मेरा टेलीग्राम चैनल कर सकते हैं ज्वाइन, और यहाँ पे आपको रेगुलर अपडेट्स मिलेगी, हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी, तो आप आराम से मेरी सारी videos properly on time follow कर पाएंगे। ऑलरेडी इस टेलीग्राम चैनल में एक लाख साठ हजार से ऊपर लोग ज्वाइन कर चुके हैं, तो आइए come be part of the notification squad. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि studyiq की सेल स्टार्ट हो चुकी है। आज बारह तारीख है, बारह तारीख से लेकर पंद्रह तारीख तक ये सेल रहेगी एक्टिव, और इस सेल के बीच में आपको यूपीएससी कोर्सेज में हैवी डिस्काउंट मिलता है ऑफ studyiq। तो आपको क्या करना है, कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको ये लिंक मिलेगा, इस लिंक पर करिए क्लिक और आपके सामने खुल जाएगा ये पेज। अगर आप मोबाइल फोन पे हैं तो studyiq की जो ऐप है ये आप कर सकते हैं download, it will be easier for you. और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं studyiq का यूपीएससी कोर्स। बट जो प्राइस यहाँ पर लिखा है, do not pay this price. Simply यहाँ पे आप अगर कोड डालोगे PD10 तो आपको मिलेगा एक मैसिव seven thousand one twenty five rupees का डिस्काउंट। और इस कोर्स में देखिए आपको लाइव क्लासेस मिलेगी। आपने ये कोर्स लेने के बाद प्रीलिम्स क्लियर कर दिया तो मेंस एग्जाम के लिए आपको दिल्ली बुलाया जाएगा studyiq द्वारा। आप दिल्ली में बैठ के पढ़ेंगे और फिर इंटरव्यू तक studyiq आपका साथ देगा। इसलिए इस कोर्स को कहा जाता है P to I course. So use the code PD10 and save money. और इसी नोट के साथ यह वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.